Pakistan के peshawar में मस्जिद में हुए आतंकी हमले में अब तक एक सौ एक लोगों की मौत हो चुकी है। पुलिस का दावा है कि इस मामले में कुछ बड़ी गिरफ्तारियां की गई हैं। इन सबके बीच pakistan के पूर्व मेजर और इमरान खान के समर्थक Adil Raza ने एक बड़ा बयान दिया है। Adil Raza ने दावा किया है कि pakistan की army ने ही peshawar की मस्जिद में धमाका करवाया है। Adil Raza ने ये कहा है कि ये हमला कराकर पाक Army चुनाव में देरी कराना चाहती है। इसको लेकर उन्होंने एक वीडियो जारी करते हुए कहा, सेना में मेरे सूत्रों यानी फौजी अफसरों का कहना है कि ये तरीका जो हमें बताया जाता है वही peshawar में इस्तेमाल किया गया है। अपनी ही एजेंसी ने किस तरह से धमाका कराया है और फायदा उठाया है। फायदा ये है कि चुनाव में देरी करानी है। इससे पहले ये लोग सत्ता में बैठे थे, पहले भी ऐसा कराते रहे हैं। सेना में सूत्रों ने बताया कि स्टाफ कॉलेज में इस तरह के ऑपरेशन को पढ़ाया जाता है,
तो अजीज़ान मन, फौजी अफसरान का ये कहना है, जो हाजिर सर्विस फौजी अफसरान जो मेरे सोर्सेज हैं उनका ये कहना है, सीनियर का, कि ये जो हमें तरीका बताया जाता है वही इम्प्लीमेंट किया गया है peshawar के अंदर। अपने ही एजेंसीज ने किस तरह धमाका किया है कि इलेक्शन को डिले करवाना है, जो आपको आपका वज़ीर भी कह रहे हैं कि बहाना बनाना है और बहाने बना के इलेक्शन डिले करवाना है। और ये बात आज जो हुकूमत में बैठे हैं वो इससे पहले ये भी करते रहे हैं बात सियासतदान। लेकिन ये अब मैं आपको मुसद्दिका जो मेरे फौजी अफसर हाजिर सर्विस ज़राए हैं उनकी बात बता रहा हूँ कि ये ऑपरेशन इस तरह स्टाफ कॉलेज में बाकायदा तौर के ऊपर पढ़ाया जाता है, लेकिन दुश्मन मुल्क के लिए पढ़ाया जाता है कि किस तरह सबोटाज एक्टिविटीज़ के ज़रिए आपने जो है वो आउटकम, अपना सियासी आउटकम लेना लेना है दुश्मन मुल्क के अंदर, फॉक्सलैंड के अंदर, के पी में है, चाहे वो सिंध में है, चाहे वो बलूचिस्तान में है, चाहे वो जी बी में है, चाहे वो कश्मीर में है। गैरतमंद लोग इमरान खान को सपोर्ट करते हैं क्योंकि वो गैरतमंदी की बात करता है। वो कहता है एब्सोल्युटली not, Pakistan सबसे पहले, बाकी सब साइड पे। ये बाकी लोग सिर्फ नारे मारते हैं, बातें करते हैं, इनके कोलो फेल के अंदर बहुत बड़ा तसाद है। वेरज इमरान खान को जो लोग सपोर्ट करते हैं वो गैरतमंदी की बायस करते हैं। और के पी के हुए से इमरान खान का स्ट्रॉन्ग होल्ड समझा जाता है। ये तो कहते हैं तो पठानों की पार्टी।
लेकिन इनका इस्तेमाल दुश्मन मुल्क पर किया जाता है। ये पढ़ाया जाता है कि कैसे दुश्मन मुल्क में एक ऐसे ऑपरेशंस करके सियासी फायदा उठाना है। आपको बता दें कि peshawar में सोमवार को पुलिस मुख्यालय में स्थित मस्जिद में आत्मघाती हमला हुआ था। ये इलाका तीन सौ से चार सौ पुलिसकर्मी मस्जिद में नमाज के लिए मौजूद थे। हमलावर भी मस्जिद में ही मौजूद था। तभी धमाका हुआ और मस्जिद की दीवारें और छत गिर गई। इसके नीचे तमाम लोग दब गए। अब तक एक सौ एक लोगों की मौत हो चुकी है।